हेलो एवरीवन, आज के इस क्लास में SOCIOLOGY के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं एंड ये रिवीजन क्लास है। ये क्लास आपकी PGT बिहार स्टेट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR exam की तैयारी कर रहे हैं SOCIOLOGY से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है। आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। एक रात में आठ बजे भी क्लास होती है SOCIOLOGY की एंड उसमें जो प्रश्नों का लेवल रखा गया है वो आपके NET JRF exam के साथ साथ ASSISTANT PROFESSOR exam के लिए रखा गया है एंड क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। प्लेलिस्ट में फ़ोल्डर भी बना दिया गया है एंड आप सभी उस क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंड क्लास एंड होते ही आप सभी अपना स्कोर ज़रूर बता दिया करिए कि पचास क्वेश्चन में से आपका कितना सही हुआ है। ओके, प्रश्न है, किसने यह विचार प्रस्तुत किया है कि समिति समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंदर एक संगठन है? समिति एक समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंदर यह एक संगठन है। ऑप्शंस है मैकेवर, मैक्सवेल, ऑगबर्न, दुर्खीम यहाँ पर दिए गए हैं और यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन ए मैकेवर। ठीक है, मैकेवर का कहना है कि समिति समुदाय नहीं है बल्कि समुदाय के अंदर एक संगठन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। यह कहना मैकेवर एंड पेज का है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, जब समूह के सदस्य जीवन के विशिष्ट लक्ष्य में हिस्सेदारी रखते हैं तथा उसे औपचारिक नियमों से चलाते हैं तो वे गठित करते हैं समिति, समुदाय, संस्था या फिर गुट। इनमें से कौन आ, सही होगा? समूह के सदस्य हैं, जीवन के विशिष्ट लक्ष्यों में हिस्सेदारी रखते हैं या विशिष्ट लक्ष्यों को लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए, उसकी पूर्ति के लिए औपचारिक नियम से चला रहे हैं। जो ऑप्शंस है कि उसे हम समिति कहेंगे, समुदाय कहेंगे, संस्था कहेंगे या फिर हम गुट कहेंगे। और यहाँ पर सही क्या होगा? समिति होगा। समिति की सदस्यता कैसी होती है? ऐच्छिक सदस्यता होती है, सोच विचार करके इसका गठन किया जाता है, कुछ निश्चित उद्देश्य होते हैं, उन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए इसका गठन किया जाता है और औपचारिक नियम यहाँ पर पाए जाते हैं। तो ए यहाँ पर क्या होगा? सही हो जाएगा। और इसकी प्रकृति कैसी होती है? अस्थायी प्रकृति होती है। ठीक है, ए यहाँ पर राइट है।
प्रश्न है, मानव समाज में व्यवस्था बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन उत्तरदायी है? अनुशस्ति, विश्वास, श्रम विभाजन या फिर समूह मत। मानव समाज में व्यवस्था सिस्टम बनी रहे इसके लिए इनमें से क्या सही होगा, कौन उत्तरदायी होगा? तो यहाँ पर सही होगा अनुशस्ति। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन एक संस्था की विशेषता नहीं है? सुस्थापित नियम, नियमों के प्रति अनुपालन की भावना, समाज के साथ विकास, किसी निश्चित उद्देश्य का ना होना। संस्था की एक विशेषता नहीं है ये पूछा जा रहा है और यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? किसी निश्चित उद्देश्य का ना होना। ठीक है, एक निश्चित उद्देश्य होता है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब संस्था आया है तो संस्था के विकास की अवधारणा किसने दी है? समनर ने दी है। संस्थाकरण की अवधारणा पूछा जाता है तो ये अवधारणा टॉलकेट पार्सन्स की हो जाएगी। और न केवल संस्थाकरण की अवधारणा बल्कि टॉलकेट पार्सन्स ने द्वितीयक संस्था की भी अवधारणा दी हुई है। और समग्र संस्था या संपूर्ण संस्था या जिसे टोटल इंस्टीट्यूशन कहा जाता है, यह अवधारणा गॉफमैन ने दी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर डी हो जाएगा राइट आंसर। और इन सभी बातों को ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से इसे समझ लीजिए कॉन्सेप्ट किसका है। अक्सर ऑप्शंस में कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत टिक कर देते हैं। चलिए आगे देखते हैं। मूल प्रस्थिति पद की रचना की गई है। ऑप्शंस है Talcott Parsons, R K Merton, E T Hiller, Linton options हैं। यहाँ पर जो मूल प्रस्थिति है वो किसने अवधारणा दी है? और स्टेटस एंड रोल की बात की जाए यानी कि प्रस्थिति और भूमिका की बात की जाए तो इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। इसका प्लेलिस्ट में आपको फोल्डर मिल जाएगा, वहां से आप इस टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनसे जुड़े हुए प्रश्न आपको हर एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे प्रस्थिति और भूमिका से संबंधित। ठीक है, बात की जाए सबसे पहले अध्ययन किसने किया था प्रस्थिति और भूमिका का, तो रॉल्फ लिंटन है। रॉल्फ लिंटन ने सबसे पहले व्यवस्थित तरीके से अध्ययन किया था प्रस्थिति और भूमिका पर। और प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जाता है, इसका वर्णन उन्होंने अपनी किस पुस्तक में किया है, तो बुक का नाम है द स्टडी ऑफ मैन। ठीक है, डायरेक्टली भी पूछ लिया जाता है ये पुस्तक किसकी है, और या फिर प्रश्न इस तरीके से भी आपको देखने को मिलेंगे कि किसी भी समाजशास्त्री ने अगर कोई अवधारणा दी है तो उसकी बात किस पुस्तक में की है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और इसके अलावा इन्होंने प्रस्थिति के दो प्रकार भी बताए हैं, प्रदत्त प्रस्थिति और अर्जित प्रस्थिति। यहाँ पर मूल प्रस्थिति की अवधारणा की बात हो रही है तो ये हिलर की है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मूल प्रस्थिति हिलर का क्या कहना था कि जैसे कि आप अभी आपको बताया गया कि रॉल्फ लिंटन ने प्रस्थिति के दो प्रकार बताए, प्रदत्त प्रस्थिति और अर्जित प्रस्थिति। प्रदत्त प्रस्थिति जो कि व्यक्ति को जन्म से ही मिल जाती है, और जैसे कि व्यक्ति में जा, जो जाति है, कास्ट हो जाएगी, लिंग हो जाएगा, जेंडर हो जाएगा, ये सभी व्यक्ति को जन्म से मिलती है। अर्जित प्रस्थिति यही ये जो अर्जित परिस्थिति है इसे व्यक्ति अपनी योग्यता से प्राप्त करता है, कुशलता से प्राप्त करता है। ठीक है, आईएएस ऑफिसर बनना, टीचर, डॉक्टर, ये अपनी योग्यता से प्राप्त कर रहा है। जब व्यक्ति की यही प्रदत्त और अर्जित परिस्थिति मिल जाती है, यानी कि जो परिस्थितियों का योग है, इनमें से एक ऐसी परिस्थिति होती है जिसके ज़रिए वो समाज में, सोसाइटी में जाना जाता है, पहचान उसकी होती है। सोसाइटी उन इन सभी परिस्थितियों में से एक ऐसी परिस्थिति है जिसे वो महत्वपूर्ण महत्व देता है सोसाइटी, तो उसको ही इन्होंने हिलर ने मूल परिस्थिति कहा है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर हो जाएगा सही। प्रश्न है, किसने कहा है कि सजातीयता से विजातीयता की ओर अग्रसर होना प्रगति का सार्वभौमिक नियम है? Auguste Comte, Herbert Spencer, Charles Darwin, MacIver. यहाँ पर सही क्या होगा? सजातीयता से विजातीयता की ओर अग्रसर होना प्रगति का एक सार्वभौमिक नियम है, यह कहना किसका हो जाएगा? यहाँ पर सही क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा Herbert Spencer. Herbert Spencer option B यहाँ पर राइट आंसर होगा। हर्बर्ट स्पेंसर की बात की जाए तो यह एक सामाजिक डार्विनवादी विचारक है। इन्होंने सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत दिया था, ये दो बातें। इसके अलावा इन्होंने समाज के दो प्रकार बताए थे, सामाजिक आ, सम, आ, दो प्रकार बताए थे, सैनिक समाज या जिसे शिकारी समाज कहा जाता है, और दूसरा समाज औद्योगिक समाज है, ये याद रखिएगा। और इन्होंने कहा था कि जो समाज का विकास है वो सरलता से जटिलता की ओर होता है। और इसके अलावा इन्होंने सामाजिक संरचना इस अवधारणा का सबसे पहले प्रयोग किया था और जिसकी तुलना इन्होंने मानवीय शरीर से की थी। इन ये सभी बातें आपको ध्यान में रखनी है, इनके आप नोट्स बना लिया करिए क्योंकि इनसे संबंधित आपको प्रश्न एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे, पूछे जाते हैं जो आपको बताया गया है। यहाँ पर सही हो जाएगा हर्बर्ट स्पेंसर। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन का अंतर्निहित सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? Ogburn, MacIver, Pareto, Sorokin options दिए गए हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? सोशल चेंज की बात की जाए तो सामाजिक परिवर्तन इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है और सामाजिक परिवर्तन से संबंधित आपको प्लेलिस्ट में दो फोल्डर मिलेंगे। एक फोल्डर सामाजिक परिवर्तन से संबंधित सिद्धांतों पर आधारित है, जिसमें कि सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत जैसे कि सोरोकिन का, पेरेटो का, स्पैंगलर का, टॉयनबी पर आपको क्लासेस मिल जाएंगी। और दूसरा फोल्डर है इनसे रिलेटेड एमसीक्यूज़ का। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, आपको मिस नहीं करना है। तो जिसने भी नहीं देखा है, पहली बार क्लास को आप देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिएगा। यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स को कंप्लीट कराया गया है उन सभी का प्लेलिस्ट में फोल्डर बना दिया गया है, आप वहाँ से उन क्लासेस को ज़रूर देखिएगा जो आपको यहाँ क्लास में बताया जाता है।
और यहाँ पर सही होगा सोरोकिन। और न केवल सामाजिक परिवर्तन का अंतर्निहित सिद्धांत, बल्कि सोरोकिन के सामाजिक परिवर्तन को सीमाओं का सिद्धांत, घड़ी के पेंडुलम का सिद्धांत, उतार चढ़ाव का सिद्धांत, इन सभी नामों से जाना जाता है। और इनका जो सामान्यतः जो परिवर्तन का सिद्धांत रहा है वो सामाजिक सांस्कृतिक गत्यात्मकता का सिद्धांत रहा है और इन सभी नामों से भी जाना जाता रहा है और इस तरीके से प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इन सभी बातों को आप ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, दुर्खीम ने चार तरह की आत्महत्या का वर्णन किया है। इनमें से तीन है अहमवादी आत्महत्या, परार्थवादी आत्महत्या और आदर्शहीनतावादी आत्महत्या। चौथा प्रकार बताना है। ऑप्शन है विचलित आत्महत्या, भाग्यवादी आत्महत्या, रोगजनित आत्महत्या और असमान आत्महत्या। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, दुर्खीम ने कहा था कि ये जो आत्महत्या है ये कोई एक व्यक्तिगत क्रिया नहीं है, यह आत्महत्या मानवीय क्रिया नहीं है बल्कि एक सामाजिक क्रिया है। ये आत्महत्या को इन्होंने सोशल फैक्ट यानी कि सामाजिक तथ्य बताया था। ये एक सामाजिक क्रिया है और इसके जो कारण हैं वे हमें समाज में ही देखने चाहिए। और इन्होंने जो आत्महत्या की बात की है, इनकी पुस्तक का नाम भी the suicide नाम से है, ये भी आप याद रखिएगा। और यहाँ पर सही हो जाएगा भाग्यवादी आत्महत्या, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, श्रमिकों का कोई देश नहीं होता यह वक्तव्य दिया गया था। Karl Marx, Frederick Engels, Lenin, Durkheim. श्रमिकों का कोई देश नहीं होता यह कहना किसका है? और यहाँ पर सही हो जाएगा कार्ल मार्क्स, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, सावयवी सिद्धांत, तीन स्तरों का नियम, यांत्रिक तथा सावयवी एकता, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का दिया गया है। मिलान करके बताइए यहाँ पर सही क्या होगा। सही यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? अगस्त कॉम्ट ने तीन स्तरों का नियम दिया था, यहाँ पर यह हो जाएगा सही। स्पेंसर की बात की जाए तो इन्होंने स्पेंसर की बात की जाए तो इन्होंने सावयवी सिद्धांत दिया है। कार्ल मार्क्स की बात की जाए तो ये द्वंद्वात्मक भौतिकवाद से संबंधित हो जाएंगे और दुर्खीम ने यांत्रिक और सावयवी एकता की बात की है। यहाँ पर विकल्प ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। संस्कृति जीवन व्यतीत करने की संपूर्ण विधि है यह कहना है। ऑप्शंस है टाइलर, रॉल्फ लिंटन, क्रोबर, मेलानोवस्की। यहाँ पर बताइए सही क्या होगा। संस्कृति जीवन व्यतीत करने की संपूर्ण विधि है यह कहना किसका है? और संस्कृति कल्चर इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, वहां से आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट है ये भी टॉपिक। और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मेलानोवस्की। ठीक है, मेलानोवस्की ने कहा था कि संस्कृति जीवन व्यतीत करने की एक संपूर्ण विधि है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा? मेलोनोवस्की होगा। मेलोनोवस्की यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने मानवीय आवश्यकता का सिद्धांत दिया था और जैसे कि आपको कई बार बताया गया है, आवश्यकताएं तीन तरह की होती हैं, प्राथमिक आवश्यकता, द्वितीयक आवश्यकता और तृतीयक आवश्यकता। और इन सभी आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन इन्होंने कल्चर को बताया था, संस्कृति को बताया था। ये भी आप याद रखिएगा। प्रश्न है, निम्न में से किसका कहना है कि संस्कृति सभ्यता का वाहक है? Gillin and Gillin, Green, MacIver, Ginsberg options हैं। सब जो संस्कृति है वह सभ्यता का वाहक है, यह कहना किसका है? और यहाँ पर सही हो जाएगा MacIver, MacIver and Page, option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। संस्कृति सभ्यता का वाहक है, यह कहना मैकेवर का है। प्रश्न है, किसका कहना है कि संस्कृति एक अनोखी घटना है? Tylor, Hobel, S C Dubey, C C North. संस्कृति एक अनोखी घटना है, यह कहना किसका है? हॉबेल, हॉबेल होगा यहाँ पर, बी राइट आंसर होगा। किसने परिभाषित किया है कि सांस्कृतिक संकुल सांस्कृतिक तत्वों का समग्र समूह है? Tylor, Whistler, Sutherland and Woodward, Kroeber. सांस्कृतिक संकुल सांस्कृतिक तत्वों का समग्र समूह है, यह कहना किसका है? राइट आंसर यहाँ पर सदरलैंड एंड वुडवर्ड है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। किसका तर्क है कि लोगों के जीने का ढंग ही संस्कृति है? Robert Lauby, Majumdar and Madan, David Binney, Robert Pattinson options हैं। लोगों के जीने का ढंग ही, तरीका ही संस्कृति है, यह कहना किसका है? सही यहाँ पर हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताइए यहाँ पर सही क्या होगा? Majumdar and Madan, Majumdar and Madan, option B यहाँ पर राइट हो जाएगा। सांस्कृतिक केंद्र की अवधारणा विकसित की गई है Whistler, P Horton, Ralph Linton, Robert Park. सांस्कृतिक केंद्र की अवधारणा, और ये सभी अवधारणाएं बताई जा चुकी हैं कल्चर से रिलेटेड, जब कल्चर वाली क्लास हुई थी तो उसमें बताया गया था। सांस्कृतिक केंद्र की अवधारणा किसकी है? Right answer Clark Wissler, option A यहाँ पर राइट हो जाएगा। निम्न में से किसने सांस्कृतिक संरचनावाद की अवधारणा विकसित की है? कल्चरल स्ट्रक्चरलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है वो किसका है? Levi Strauss, Anthony Giddens, Peter Bourdieu, Nadel options दिए गए हैं। सांस्कृतिक संरचनावाद Levi Strauss, Anthony Giddens, Peter Bourdieu, Nadel options हैं। सही क्या होगा यहाँ पर?
पीटर बोर्दियो है। सी यहाँ पर राइट होगा। आइए इनसे संबंधित कुछ, इनसे मिलती जुलती कुछ अन्य अवधारणाओं के बारे में अगर बात कर ली जाए तो संरचनावाद की अवधारणा, ठीक है, संरचनावाद यानी कि स्ट्रक्चरलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है वो लेविस्ट्रॉस का हो जाएगा। और ये अगर इसको आप ना देखें, यहाँ पर लिख लें भाषाई संरचनावाद, ठीक है, भाषाई संरचनावाद की अवधारणा तो ये सोसरे ने दी हुई है, ये भी याद रखिएगा। और संरचनाकरण, ठीक है, संरचनाकरण जिसे स्ट्रक्चरेशन कहा जाता है, ये अवधारणा एंथोनी गिडेंस की हो जाएगी। तो स, जो सांस्कृतिक संरचनावाद की अवधारणा है वो दी हुई है पीटर बोर्दियो ने। भाषाई संरचनावाद की अवधारणा सोसरे ने दी है। केवल संरचनावाद की अवधारणा आती है तो वो वहाँ पर लेविस्ट्रॉस हो जाएंगे, और संरचनाकरण पूछा जाता है तो वहाँ पर एंथोनी गिडेंस हो जाएंगे। ठीक है, क्लियर। तो ऑप्शन सी यहाँ पर हो जाएगा राइट। प्रश्न है, संस्कृति की छोटी से छोटी इकाई को कहते हैं सांस्कृतिक तत्व, सांस्कृतिक सकुल, सांस्कृतिक क्षेत्र, सांस्कृतिक प्रतिमान ऑप्शंस है। संस्कृति की छोटी से छोटी इकाई क्या कहा, इकाई को क्या कहा जाता है? सही हो जाएगा सांस्कृतिक तत्व। ठीक है, सांस्कृतिक तत्व ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। यहाँ पर छोटी इकाई पूछी गई है एंड संस्कृति की जो बड़ी इकाई है उसे क्या कहा जाता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। प्रश्न है, कौन क, कौन सा कथन संस्कृति के गुण के लिए गलत है? संस्कृति मानव निर्मित है, संस्कृति सीखी जाती है, प्रत्येक समाज की संस्कृति समान होती है, संस्कृति में सामाजिक गुण निहित होता है। गलत पूछा जा रहा है, सही क्या होगा यहाँ पर? प्रत्येक समाज की संस्कृति समान होती है, ये गलत है। ठीक है, हर एक समाज की संस्कृति एक जैसी नहीं होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जब सांस्कृतिक तत्व पारस्परिक अर्थपूर्ण ढंग से जुड़ जाते हैं और वे मानव आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तब वह कहलाते हैं सांस्कृतिक प्रतिमान, सांस्कृतिक विलंबना, सांस्कृतिक सकुल, सांस्कृतिक तत्व ऑप्शंस हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? जब सांस्कृतिक तत्व पारस्परिक अर्थपूर्ण ढंग से जुड़ जाते हैं और वे मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तब उन्हें क्या कहा जाता है? सही यहाँ पर क्या होगा?
सांस्कृतिक संकुल। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सर्वप्रथम किस विद्वान ने सांस्कृतिक क्षेत्र की अवधारणा का प्रयोग अमेरिकन इंडियन संस्कृतियों के अध्ययन के दौरान किया था? Ogburn, Parsons, Bateson, Whistler options हैं। इनमें से किसने या किस विद्वान ने सांस्कृतिक क्षेत्र की अवधारणा का प्रयोग अमेरिकन इंडियन कल्चर की स्टडी के समय किया? Ogburn, Parson, Bateson, Whistler options हैं। सही क्या होगा? क्लॉर्क विस्लर। डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। संस्कृति को बिना किसी दूसरी संस्कृति के मूल्यों के संदर्भ के उसकी स्वयं की विशेषताओं के आधार पर समझा जाना चाहिए और मूल्यांकन किया जाना चाहिए। इसे कहते हैं सांस्कृतिक प्रधान, सांस्कृतिक सापेक्षवाद, सांस्कृतिक बहुल्यवाद और सांस्कृतिक विशिष्टता ऑप्शंस हैं। इसे क्या कहा जाए कहा जाएगा? संस्कृति को कि जब हम आ, संस्कृति को दूसरे संस्कृति के जो मूल्य हैं, मानदंड हैं, उनके आधार पर न समझ करके, उनके आधार पर हम अध्ययन न करके उसी संस्कृति के जो मूल्य हैं, विशेषताएं हैं, मानक हैं, उनके आधार पर ही समझने को हम क्या कहेंगे? सांस्कृतिक सापेक्षवाद कहेंगे। इसका मतलब होता है सभी संस्कृतियां, इसका निष्कर्ष क्या निकलेगा? सभी संस्कृतियां अपनी जगह पर क्या हैं? श्रेष्ठ हैं। ठीक है, बी यहाँ पर राइट होगा। अब यहाँ पर देखिए पुस्तकें दी गई हैं, primitive culture, society culture and personality, peasant society and culture, culture and society. मिलान करके बताइए सही विकल्प क्या होगा। प्रिमिटिव कल्चर, प्रिमिटिव कल्चर किसकी हो जाएगी? टाइलर की। ठीक है, प्रिमिटिव कल्चर किसकी है? टाइलर की है। टाइलर ने अपनी इस पुस्तक में संस्कृति को परिभाषित किया था और इनकी संस्कृति की परिभाषा एग्जाम्स में देखने को मिलती है, पूछी जाती है। फिर आती है society culture and personality. Society culture and personality ये किसकी हो जाएगी? सोरोकिन की हो जाएगी। ठीक है, पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर ये पुस्तक है रॉबर्ट रेडफील्ड की। रॉबर्ट रेडफील्ड ने अपनी इस पुस्तक में कृषक समाज की अवधारणा दी थी। फिर आती है पुस्तक कल्चर एंड सोसाइटी, ये हो जाएगी मैरिल एल्ड्रिस की। यहाँ पर विकल्प हो जाएगा डी राइट आंसर। समाज का उच्च और निम्न सामाजिक इकाइयों के मध्य संस्तरण मूलक विभाजन कहलाता है। सामाजिक स्तरीकरण, सामाजिक विभेदीकरण, सामाजिक असमानता और प्रसार ऑप्शंस हैं। यहाँ पर सही क्या होगा? समाज का उच्च और निम्न सामाजिक इकाइयों के मध्य संस्तरण मूलक विभाजन को क्या कहा जाता है? यहाँ पर सही क्या होगा? सही हो जाएगा सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। शोध करते समय सही अनुक्रम क्या है, बताइए देखकर।
तो देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना होता है, समस्या का चुनाव करना होता है, फिर प्राक कल्पना का निर्माण करना होता है, आंकड़ों को हम इकट्ठा करते हैं और फिर उसको उन आंकड़ों का विश्लेषण करते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उस संबंध को क्या कहते हैं जिसमें एक चर में परिवर्तन सदैव दूसरे चर में परिवर्तन को उत्प्रेरित करता है? सकारात्मक सहसंबंध, रैखिक सहसंबंध, निराधार संबंध, कार्य और प्रभाव संबंध। यहाँ पर सही विकल्प क्या होगा? कार्य और प्रभाव संबंध, डी यहाँ पर राइट होगा। निम्न में से किसने साक्षात्कार को दो भागों में विभाजित किया है? औपचारिक साक्षात्कार और अनौपचारिक साक्षात्कार। Rivers, Monzer, P V Young, Goode and Hart option से बताइए यहाँ पर सही क्या होगा। साक्षात्कार के ये दो प्रकार किसने बताए हैं? मोन्जर ने। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। परिवार, पड़ोस तथा मित्र मंडली में किस प्रकार का सहयोग पाया जाता है? मित्रवत, द्वितीयक, प्राथमिक या फिर उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर प्राथमिक सहयोग पाया जाएगा, सी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न है, बेरोजगारी श्रम की वह दशा है जिसमें श्रम शक्ति की पूर्ति कार्य करने के स्थानों की संख्या से अधिक होती है। किसने परिभाषित किया? Elliott and Merrill, Carl Pribram, R K Merton, I C Brown. यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? सही विकल्प क्या होगा? बेरोजगारी श्रम की वह दशा है जिसमें श्रम शक्ति की पूर्ति कार्य करने के स्थानों की संख्या से अधिक होती है। राइट आंसर यहाँ पर कॉल प्रीबॉम होगा, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वह समाज गरीब है जो भोजन, स्वास्थ्य, आवास, शिक्षा और मनोरंजन के न्यूनतम स्तर से वंचित है। यह किसका तर्क है? E Ross, Michael Harrington, Merton, J G Goddard options हैं। वह समाज गरीब है जो भोजन, स्वास्थ्य, आवास और शिक्षा, मनोरंजन के न्यूनतम स्तर से वंचित है। सही यहाँ पर हो जाएगा माइकल हैरिंगटन, बी यहाँ पर राइट होगा। नशा मुक्ति केंद्र निम्न में से कौन सी सुविधाएं प्रदान करते हैं? परामर्श, मेडिकल सहायता, यौगिक आसन, उपयुक्त सभी। नशा मुक्ति केंद्र निम्न में से कौन सी सुविधाएं प्रदान करते हैं?
सभी हो जाएगा, उपयुक्त सभी, डी यहाँ पर राइट होगा। किसने निर्धनता के तीन कारण बताए हैं? व्यक्ति, संस्कृति एवं उपसंस्कृति तथा सामाजिक संरचना। David Illies, P Kohut, S M Miller, Martin Rain options हैं। निर्धनता के तीन कारण व्यक्ति, संस्कृति एवं उपसंस्कृति तथा सामाजिक संरचना, इन तीन कारणों की बात किसने की है निर्धनता के? ये सभी क्वेश्चंस कराए जा चुके हैं, ये आपके रिवीजन क्लास है। एंड क्लास एंड होते ही आपको अपना स्कोर बताना है कि 50 प्रश्नों में से आपके कितने सही हुए हैं, और यहाँ पर सही हो जाएगा डेविड इलिश, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। जब किसी समाज में आधुनिक मूल्यों का प्रवेश होता है तब हम उसे आधुनिकीकरण कहते हैं। यह कथन है M N Srinivas, Yogendra Singh, A R Desai, Gurnam Myrdal options हैं। जब किसी समाज में आधुनिक मूल्यों का प्रवेश होता है तब हम उसे आधुनिकीकरण कहते हैं। यह कहना इनमें से किसका है? सही हो जाएगा योगेंद्र सिंह, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, सामाजिक संरचना एवं सामाजिक संस्थाओं के अध्ययनों में सामाजिक डार्विनवाद की अवधारणा का प्रयोग किस सामाजिक दार्शनिक ने किया? Pareto, Auguste Comte, Durkheim, Spencer options हैं। सामाजिक संरचना एवं सामाजिक संस्थाओं के अध्ययनों में सामाजिक डार्विनवाद की अवधारणा का प्रयोग किस सामाजिक दार्शनिक ने किया है? तो यहाँ पर सही क्या होगा? Herbert Spencer, Herbert Spencer option D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने समाज में आदर्श शून्यता की दशा और कारणों की व्याख्या की है? Robert Bierstedt, Durkheim, Bogardus, Kingsley Davis. आदर्श शून्यता की दशा और उनके कारणों की बात इनमें से किसने की है? सही क्या होगा? एमाइल दुर्खीम होगा, बी यहाँ पर राइट होगा। दुर्खीम के अनुसार मानक शून्यवादी आत्महत्या परिणाम है। आइए देखते हैं ऑप्शंस। एक व्यक्ति का समाज या समूह में अत्यधिक घुल मिल जाना, कठोर सामाजिक नियमाचारों, शिथिल समूह एकीकरण तथा अत्यधिक व्यक्तिगत दायित्व की भावना का होना, नियमहीनता की स्थिति अथवा अपने आप को अकेला या समूह से कटा हुआ पाना, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। सही क्या होगा? नियमहीनता की स्थिति अथवा अपने आप को अकेला या समूह से कटा हुआ पाना, सी यहाँ पर राइट होगा। आत्महत्या समाज के नकारात्मक दबाव का फल है या किसने कहा? दुर्खीम, फ्रायड, पार्क, के यंग है। बताइए सही क्या होगा?
आत्महत्या समाज के नकारात्मक दबाव का फल है या किसने कहा है? आत्महत्या का सिद्धांत किसका है? दुर्खीम का है। और यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। The suicide नाम से इनकी पुस्तक है जिसमें उन्होंने आत्महत्या का सिद्धांत दिया है, चार प्रकार भी बताए थे। आत्महत्या को एक सामाजिक तथ्य बताया था इन्होंने। आइए यहाँ पर देखते हैं, प्रश्न है निम्न में से कौन सा विकास के गांधीवादी पथ का भाग नहीं है? सामाजिक न्यासिता, अहिंसा, सहकारी संघर्ष, संरचनात्मक कार्य ऑप्शंस हैं। इनमें से कौन सा विकास के गांधीवादी पथ का भाग नहीं है? यहाँ पर सही क्या होगा? यहाँ पर राइट आंसर सहकारी संघर्ष होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कौन सामाजिक पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी के अध्ययन से संबंधित हैं? आर के मुखर्जी, अरविंद गांधी, गांधी जी, योगेंद्र सिंह। सामाजिक पारिस्थितिकी के अध्ययन से कौन संबंधित है? यहाँ पर सही क्या होगा? राइट आंसर आर के मुखर्जी है। ठीक है, आर के मुखर्जी ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। किसने कहा है कि समस्त धर्म एक ही उद्देश्य की ओर ले जाने वाले विभिन्न मार्ग हैं? Durkheim, Freud, Frazer, Mahatma Gandhi option है। समस्त धर्म एक ही उद्देश्य की ओर ले जाने वाले विभिन्न मार्ग हैं, ऐसा कहना इनमें से किसका है? सही क्या होगा यहाँ पर? महात्मा गांधी, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। किसने जनजाति को समान संस्कृति वाले जनसमूह के रूप में परिभाषित किया है? Malinowski, Kroeber, Radcliffe Brown, Ruth Benedict options हैं। जनजाति को समान संस्कृति वाले जनसमूह के रूप में इनमें से किसने परिभाषित किया है? और जनजाति समाज यानी कि ट्राइबल सोसाइटी, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका भी आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा। और यहाँ पर सही हो जाएगा क्रोबर। ठीक है, क्रोबर होगा, बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। प्रश्न है लर्नर ने भारतीय समाज में हो रहे परिवर्तनों के लिए पश्चिमीकरण की अपेक्षा आधुनिकीकरण को अधिक पसंद किया है। निम्न कारणों में से कौन सा कारण उनमें नहीं है? ऑप्शन से पश्चिमीकरण एक संकुचित व सीमित अवधारणा है। पश्चिमीकरण केवल पश्चिम के प्रभाव का परिचायक है। यह एक स्थानीय लेबल है, इससे विदेशी संरक्षण का भाव उत्पन्न नहीं होता है। यहाँ पर सही क्या होगा? ऑप्शन बी, पश्चिमीकरण केवल पश्चिम के प्रभाव का परिचायक है। बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सामाजिक संरचना की परिभाषा अंतःक्रियात्मक सामाजिक शक्तियों के जाल के रूप में किसने की है? Stewart, Parsons, Call Mannheim, Nadel options हैं। सामाजिक संरचना की परिभाषा अंतःक्रियारत सामाजिक शक्तियों के जाल के रूप में किसने की है?
And social structure, structuralism, structural functionalism, इन सभी टॉपिक्स पर क्लासेस ली जा चुकी हैं। एंड अगर समाजशास्त्रियों की बात की जाए तो Herbert Spencer, Radcliffe Brown, Malinowski, Nadel, Durkheim, Parsons, Merton, ठीक है, इन सभी ने क्या सिद्धांत दिया है, उन सिद्धांतों से जुड़े हुए महत्वपूर्ण बातें और उनसे संबंधित जो प्रश्न हैं उन सभी को क्लासेस में कराया गया है। आपको इसी नाम से प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा और सारी क्लासेस उस फोल्डर में आपको मिल जाएंगी, वहाँ से आप इस टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर सही होगा कॉल मैनहीम, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, पार्सन्स ने सामाजिक संरचना के कितने प्रमुख प्रकारों का वर्णन किया है? चार, छः, आठ, दस। सामाजिक संरचना के कितने प्रमुख प्रकारों का इन्होंने वर्णन किया है? यहाँ पर सही क्या होगा? यहाँ पर संरचना यानी कि व्यवस्था के बारे में बात हो रही है, चार की बात की है इन्होंने, ठीक है, टॉलकट पार्सन्स ने चार की बात की है। एक तो सामाजिक व्यवस्था, दूसरी सांस्कृतिक व्यवस्था, तीसरी व्यक्तित्व व्यवस्था है और चौथी जैविक व्यवस्था है। और टॉलकट पार्सन्स के तीन समाजशास्त्र में महत्वपूर्ण योगदान रहे हैं। एक तो सबसे पहला सोशल सिस्टम है, सामाजिक व्यवस्था पर, दूसरा है फंक्शनलिज्म यानी कि प्रकारवाद पर, और तीसरा है सोशल एक्शन यानी कि सामाजिक क्रिया पर। ठीक है, इन बातों को ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, गतिशील समाज का सर्वाधिक विशिष्ट लक्षण है वाहनों का आधिक्य, बहुउद्देशीय भवनों की उपस्थिति, परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर, उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर सही क्या होगा? गतिशील समाज का सर्वाधिक विशिष्ट लक्षण इनमें से किसे माना जाएगा? परिस्थितियों में परिवर्तन का जो अवसर है वो माना जाएगा, सी यहाँ पर हो जाएगा सही। निम्न में से किसका कहना है कि भारत में औद्योगिकीकरण और नगरीकरण साथ साथ चल रहे हैं? Kingsley Davis, Daniel Bell, KC Zachariah या फिर इनमें से कोई नहीं। भारत में औद्योगिकीकरण और नगरीकरण साथ साथ चल रहे हैं, ये कहना किसका है? किंग्सले डेविस का। ए हो जाएगा यहाँ पर सही। जनसंख्या विश्लेषण में निम्न में से कौन सी अवधारणा अधिक महत्वपूर्ण नहीं है? जन्म दर, मृत्यु दर, जनन क्षमता, पारिस्थितिकी दर। महत्वपूर्ण नहीं है ये पूछा जा रहा है, तो पारिस्थितिकी दर हो जाएगा, डी यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत में प्रथम नियमित जनगणना किस वर्ष की गई? 1911, 1931, 1981, 1980 ऑप्शंस हैं। नियमित जनगणना पूछी जा रही है।
तो यहाँ पर हो जाएगा 1881, ठीक है, 1881 हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जब नियमित पूछा जाता है तब 1881 हो जाएगा, लेकिन अगर प्रथम पूछा जाता है कि भारत में प्रथम जनगणना कब हुई तो 1872 हो जाएगा। कब हुई? 1872, लॉर्ड मेयो के शासनकाल में ये हुई थी, ठीक है, तो इसे याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। एंड लास्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या घनत्व के सिद्धांत से कौन संबंधित है? Malthus, Sadler, Spencer, Durkheim option हैं। जनसंख्या का जो घनत्व सिद्धांत है वो किसने दिया है? सही क्या होगा यहाँ पर? सैडलर, ठीक है, सैडलर होगा, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। I hope ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.